गुड इवनिंग एवरीवन, मेरा नाम है अभिषेक गौरहा और आज हम डिस्कस करने वाले हैं उस इशू के ऊपर में जिसके ऊपर मुझे पता है आप लोगों की नज़रें बनी होंगी तीन चार दिन से। इशू है यूक्रेन और रशिया में जो टेंशन्स एस्केलेट हो रहे हैं। आपको पता है रशिया ने यूक्रेन पे मिलिट्री कैंपेन्स लॉन्च कर दिए हैं, ऑलरेडी वो लॉन्च हो चुका है। आपको ये भी पता होगा कि वो उसकी कैपिटल, यूक्रेन की कैपिटल कीव तक पहुँच चुका है रशिया। उसने आज सुबह सुबह ही स्टेटमेंट दे दिया है कि उसकी मिलिट्री जो है, जो इन्फेंट्री बोला जाता है जिसको, वो पहुँच चुकी है कहाँ पर? यूक्रेन के कैपिटल कीव में। ठीक है, मुझे पता है आप लोग इस चीज़ को फॉलो कर रहे होंगे कंटिन्यूअसली, लेकिन मेरे यहाँ पे आने का रीज़न ये है कि हमको जैसे फॉलो करना है इसको, वो एक पैटर्न होता है। हमको ये सारी चीज़ें से कोई मतलब नहीं है कि यूक्रेन ने उसके कितने प्लेन्स गिराए या रशिया ने इसके कितने व्यक्तियों को मारा, हमको उन चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है। हमको चीज़ों समझनी है कुछ इस तरीके से जो हमारे एग्ज़ाम में हमको बेनिफिशियल हो। ठीक है, तो सबसे पहले अपन एक काम करते हैं, हम समझते हैं कि रशिया और यूक्रेन आखिर ये चल क्या रहा है, ये हो क्यों रहा है। तो सबसे पहली बात है ये है कि यूक्रेन और रशिया, अगर आप इनकी हिस्ट्री उठा करके देखें तो यूक्रेन और रशिया पहले एक ही थे। ये मैं USSR की बात नहीं कर रहा हूँ, ये मैं बात कर रहा हूँ नाइन्थ सेंचुरी में जब कीवियन रश नाम का इनका एक डायनेस्टी यहाँ पे आया था कीव में, और इन्होंने फिर आगे एक्सपेंड करना चालू किया था। ठीक है, हम लोग उतना ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे क्योंकि वो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही देखना चालू करेंगे। ठीक है, तो हम समझते हैं कि आखिर यूक्रेन रशिया के लिए इतना इम्पॉर्टेंट क्यों है। हम ये समझने के लिए एक काम करते हैं, हम इसके कुछ आयामों को देखते हैं। ठीक है, अच्छा ये हमको समझ में आना चाहिए कि रशिया यूक्रेन पे दबाव बनाना चाह रहा है डॉनबास ये जो रीजन है उसके थ्रू। ठीक है, पहले आते हैं ये डॉनबास रीजन आखिर है क्या। तो ये जो डॉनबास रीजन है ये है यूक्रेन के ईस्टर्न साइड में जो रशिया से लगे हुए बॉर्डरिंग जो उसकी स्टेट्स हैं उनमें से दो जो नाम है, एक नाम है लुहांस्क और दूसरे का नाम है डोनेस्क। ये शायद आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ये है एक लुहांस्क और दूसरा है डोनेस्क, ठीक है। इन दोनों को कलेक्टिवली बोला जाता है डॉनबास रीजन, ठीक है। अब ये डॉनबास रीजन का हम इंपॉर्टेंस समझते हैं। डॉनबास रीजन को इम्पोर्टेंस समझने के लिए मैंने जो है चार आयामों को चूज़ किया है। सबसे पहले हम समझेंगे कल्चरली कि डॉनबास रीजन आखिर यूक्रेन के लिए और रशिया के लिए इतना इम्पोर्टेंट क्यों है। दूसरी चीज़ हम समझेंगे इकोनॉमिकली कि डॉनबास रीजन का जो इकोनॉमिकल सिग्निफिकेंस है वो कितना है। तीसरा हम देखेंगे स्ट्रेटेजिकली कि आखिर यूक्रेन क्यों इस रीजन को छोड़ना नहीं चाहता और ऑब्वियसली यूक्रेन क्यों छोड़ना चाहेगा, वो सोवरेन कंट्री है, उसके अपने स्टेट को वो क्यों किसी को सीड करेगा। लेकिन हमको ये देखना है कि रशिया आखिर क्यों इतना ज़्यादा इंटरेस्टेड है इस डॉनबास पर्टिकुलर इस रीजन में, ठीक है। और फिर फाइनली हम देखेंगे कि जियो पॉलिटिकली इसका क्या सिग्निफिकेंस है डॉन डॉनबास रीजन का, ठीक है। मैं आपको ये सबसे पहले बता दूं कि it is not just about Donbas. Actual conflict यहाँ पे हो रहा है रशिया वर्सेस नेटो के बीच में। नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन जो है उसके बीच में और रशिया के बीच में है ये एक्चुअल कॉन्फ्लिक्ट, और इसमें बीच में फंस गया है यूक्रेन। समझते हैं इसको आखिर ऐसा क्यों हुआ। ये समझने से पहले आप कुछ एक ऑर्गेनाइजेशंस को देख लीजिए, जैसे कि यूरोपियन यूनियन हमको देखना है, USSR देखना है, एक हमको देखना है नेटो, और एक हमको देखना है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, ठीक है। हमको ये चार ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में पता होना चाहिए क्योंकि हमारे जो अपकमिंग एग्जाम्स होंगे, जो भी हमारे अपकमिंग एग्जाम्स हैं, उस उसके व्यू पॉइंट से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपसे ये नहीं पूछेगा कि डॉनबास में कितने प्लेन गिरे या यूक्रेन को कब इसने अनेक्स कर लिया पूरा, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है। हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट है वो हमको देखना है। एक तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट ये है कि उनमें कौन-कौन सी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो वर्ल्ड लेवल की ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनका इसमें रोल है प्ले करने के लिए। और दूसरा हमको देखना है रशिया का क्या रोल है इसमें। तीसरा हमको देखना है कि यूक्रेन की खुद की इसमें क्या, उसने खुद अपना क्या रोल प्ले किया है इसके लिए, ठीक है, ये भी हम समझेंगे। तो सबसे पहले हम समझते हैं डॉनबास रीजन को कल्चरली। मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ डॉनबास रीजन एक्चुअली में है कहाँ पे। ये है आपका यूक्रेन, ठीक है, ये है आपका यूक्रेन और ये है पूरा आपका रशिया। ठीक है, ये पर्टिकुलरली जो एरिया है ये और ये ये जो क्रीमिया है, इसको 2014 में ही रशिया ने एनेक्स कर लिया था, इसके बारे में बाद में चर्चा करते हैं। ये जो डॉनबास का एरिया है ये ये आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं ये इकोटोन जैसा एक सिचुएशन क्रिएट कर रहा है किसके बीच में, यूक्रेन और रशिया के बीच में। कैसे हम समझते हैं, आपने जब भी एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी पढ़ा होगा उसमें आपने ये चीज़ नोटिस की होगी कि अगर दो आपके इकोसिस्टम्स हैं, एक इकोसिस्टम इधर है, एक इकोसिस्टम इधर है, अगर आप एक इकोसिस्टम से दूसरे इकोसिस्टम तरफ जाते हैं, मैं आपको इसको नोट्स में समझाने की कोशिश करता हूँ। ये मानते हैं एक इकोसिस्टम है और ये मानते हैं एक इकोसिस्टम है, ठीक है। अगर ये इकोसिस्टम नंबर वन है और ये इकोसिस्टम नंबर टू है, तो जैसे जैसे आप वन एक इकोसिस्टम से दूसरे इकोसिस्टम की तरफ जाते हैं तो ये वाला जो रीजन होता है, यहाँ पे तो कैरेक्टरिस्टिक्स इकोसिस्टम नंबर वन के ज़्यादा रहेंगे और ये जो सेंट्रल रीजन है यहाँ पे जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ये इस इकोसिस्टम के ज़्यादा रहेंगे। लेकिन जैसे जैसे आप इसकी ओर से इधर बढ़ेंगे और इधर से ऐसे बढ़ेंगे तो ये जो ट्रांजिशन जोन बनता है यहाँ पे होता ये है, इस इकोसिस्टम के भी कैरेक्टरिस्टिक्स आपको इसमें देखने मिलेंगे और वही इस इकोसिस्टम के भी कैरेक्टरिस्टिक्स आपको इसमें देखने मिलेंगे। डॉनबास रीजन के साथ में हो यही रहा है, डॉनबास रीजन के साथ भी हो यही रहा है। डॉनबास रीजन चूंकि रशिया और यूक्रेन के जस्ट बॉर्डरिंग स्टेट में है, तो वहाँ जो है मेजॉरिटी ऑफ लोग रशियंस हैं। अब इसका रीज़न ये है क्योंकि 1991 से पहले जो सोवियत संघ था, जिसे हम USSR के नाम से जानते हैं, रशिया यूक्रेन सब एक ही थे और बाकी जो भी उसके कंट्रीज थी USSR की, वो तो कहीं ना कहीं बाद में एक फेडरेशन बनी थी, लेकिन जो यूक्रेन और रशिया है ये हमेशा से एक ही थे, ये नाइन्थ सेंचुरी से एक ही थे। तो ऑलरेडी रशिया का सेंटिमेंट्स तो इसके साथ है ही, यूक्रेन के साथ में। अब हुआ ये, जो ट्रांजिशन बन गया इसमें, यहाँ पे मेजॉरिटी ऑफ लोग जो हैं वो रशियंस हैं, ठीक है, जो रशियंस हैं तो उनके सेंटिमेंट्स रशियंस के साथ में हैं। अब हम एक काम करते हैं, रशिया जो यूक्रेन है उसके पॉलिटिक्स को समझते हैं। यूक्रेन, यूक्रेन जो है, यूक्रेन जो है वो कायदे से एक, दो और ये तीन, ये एक जोन है उसकी पॉलिटिक्स का, ये एक जोन है उसकी पॉलिटिक्स का और ये एक जोन है पॉलिटिक्स का। आप यूक्रेन की अगर जियोग्राफिकल सिचुएशन को समझेंगे तो ये इस तरफ से घिरा हुआ है यूरोप, यूरोपियन यूनियन जो है, जो नेटो के देश हैं उनसे घिरा हुआ है, और इस तरफ जो है वो रशिया से घिरा हुआ है। इसलिए इसकी पोजीशन इतनी स्ट्रैटेजिकली इंपॉर्टेंट हो जाती है दोनों के लिए, नेटो देशों के लिए भी और साथ-साथ रशिया के लिए भी। इस तरफ की जो पॉलिटिक्स है, इस तरफ की पॉलिटिक्स आपकी प्रो नेटो वाली है, प्रो यूरोपियन वाली है। यहाँ की जो पॉलिटिक्स है, इस तरफ के जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं या जो आइडियोलॉजीज हैं वो यहाँ के रीजनल इश्यूज को फोकस करते हैं, और वहीं यहाँ पे की जो पॉलिटिक्स है, इस तरफ की जो पॉलिटिक्स है वो हो जाती है प्रो रशियन। इनके सेंटिमेंट्स जो हैं ये ज़्यादा जुड़ जाते हैं किसके साथ में, रशिया के साथ में, ठीक है। इसलिए आपको ये भी देखने मिलेगा कि वो जो डॉनबास का रीजन है उसको सेपरेटिस्ट ग्रुप्स ने पहले ही अलग कर रखा है, जो रशियन मिलिट्री के सपोर्ट से अपने आप को कहीं ना कहीं पहले से ही यूक्रेन से अलग कर रखा हुआ है, और आज उसी को ही ट्वेंटी सेकेंड ऑफ फरवरी को उन्हीं दोनों जगहों को रशिया ने इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया। मतलब ठीक है, अचानक से ऐसे देश नहीं बनते हैं, लेकिन रशिया ने उनको इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया। उसने बोला कि मैं इनको इंडिपेंडेंट देश मानता हूं और मैं अपनी मिलिट्री सपोर्ट इनको भेजूंगा, क्योंकि इनको खतरा है किसके साथ में, रशिया के साथ में, सॉरी, अ, यूक्रेन तरफ से। कल्चरली, कल्चरली हमने ये समझा कि ट्रांजिशन जोन होने के कारण में कल्चरली हमने ये समझा कि ट्रांजिशन जोन होने के साथ में इनके जो सेंटिमेंट्स हैं वो रशिया के साथ में ज़्यादा जुड़े हुए हैं, किनके, डॉनबास वाले रीजन के, ठीक है। इकोनॉमिकली अगर हम देखें तो डॉनबास रीजन जो है वो it has immense coal mines, मतलब कोल सेक्टर वहाँ का बहुत बहुत ज़्यादा ही डेवलप हुआ रखा है, ठीक है। तो वो कोल, कोल के कारण भी इकोनॉमिकली वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तीसरा हम देखते हैं स्ट्रेटेजिकली। अब स्ट्रेटेजिकली हमको ये समझना है कि अगर रशिया और नेटो के बीच में झगड़ा हमेशा से चल रहा है, क्योंकि नेटो जब बना था उस समय पे 1991 में USSR के बाद जितने भी देश रशिया से अलग हुए थे उन्होंने ये बोला था कि हम नेटो ज्वाइन नहीं करेंगे, लेकिन वो धीरे-धीरे नेटो ज्वाइन करने लग गए और नेटो को ज्वाइन करने के बाद में वो सारे के सारे आ गए थे इन्फ्लुएंस में किसके, अमेरिका के। लेकिन अमेरिका तो ऑब्वियसली वो अपना ईस्टवर्ड साइड में एक्सटेंशन करता गया नेटो का, और ये चीज़ पसंद नहीं आ रही है पुतिन को। अब ये लोग पहुँच चुके हैं यूक्रेन तक, इनका कहना है कि ये यूक्रेन को भी नेटो में शामिल करना चाहते हैं, लेकिन रशिया अगर इस चीज़ को होने देता तो नेटो जो देश है वो सीधे-सीधे पहुँच जाते कहाँ तक, यूक्रेन के बॉर्डर तक, सॉरी रशिया के बॉर्डर तक। और ये चीज़ इसको अपनी ब्रीच ऑफ सिक्योरिटी लगी रशिया को, इसलिए उसने क्या किया, डॉनबास रीजन के बहाने यूक्रेन को ये समझा दिया कि अगर आप नेटो ज्वाइन करते हैं तो फिर यहाँ पे विश्व युद्ध जैसी स्थितियाँ बन जाएँगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा दोनों ही कवर हो गया, स्ट्रेटेजिकली भी और पॉलिटिकली भी। हमको पता है हमको ये सारी चीज़ों को बहुत ज़्यादा डेप्थ में डील नहीं करना है, हमको वो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमको काम आए, क्योंकि आपको पता है आगामी कुछ दिनों में, महीनों में आपके काफ़ी सारे व्यापम के भी एग्जाम होने वाले हैं, स्टेट पीएससीज का मेंस भी होने वाला है। तो मैंने उसके लिए कुछ एक क्वेश्चंस आपके लिए प्रिपेयर किया है, क्योंकि ये अभी हॉट टॉपिक हो रखा है पूरे वर्ल्ड का, तो इसमें जो है एग्जाम्स में क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएँगे। तो मैं आपको सीधे लेके चलता हूँ आपके उन क्वेश्चंस में, ठीक है। तो सिंपल क्वेश्चंस शुरू में करते हैं हम, उसके बाद में आगे चलते चलेंगे, टफ क्वेश्चंस पे जाएँगे। मुझे पता है मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस के आप आंसर देने वाले हैं, स्टिल मैं सिंपल क्वेश्चन से ही शुरू करने वाला हूँ, क्योंकि जो भी है जो सिर्फ एंटरटेनमेंट के फैक्टर से इन चीज़ों को देख रहा है, जो रशिया यूक्रेन का कॉन्फ्लिक्ट है उसको, उसको ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए कि आपको आगे एग्जाम्स देने हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए वहाँ से चीज़ें कौन-कौन सी निकालनी है और कौन-कौन सी छोड़नी है, ये आपको समझ में आना सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैं आपको एक छोटा सा प्रारूप देता हूँ कि आपको कैसे एग्जाम के लिए वहाँ से चीज़ें आपको निकालनी है। कुछ फैक्ट्स आपको, फैक्चुअल डेटा आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखते हैं, Who is the current president of Ukraine?
ये क्वेश्चन आपको भले ही लगेगा कि ये कैसा क्वेश्चन है, लेकिन ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है और एटलीस्ट आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। Who is the current president of Ukraine? Petro Poroshenko, Viktor Yanukovych, Vladimir Zelensky या फिर व्लादिमीर पुतिन। अब कुछ लोग होते हैं जो ऐसा देखते हैं ऑप्शंस को देखेंगे, व्लादिमीर पुतिन दिख रहा है, ये नाम सुना सुना सा लग रहा है, इसमें टिक मार देंगे, लेकिन मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ आपके फैक्ट्स आपके एकदम कंफर्म होने चाहिए आपको, ठीक है। तो ये इसका आंसर नहीं है, इसका आंसर है option number C Vladimir Zelensky, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। Who is the current president of Russia? ये भी क्वेश्चन आपको आ सकता है। इसमें आपको सेम अगर ऑप्शंस दे देगा तब आपको ये चीज़ क्लियर दिख जाएगी कि इसका आंसर है व्लादिमीर पुतिन, ठीक है। सिंपल क्वेश्चंस फर्स्ट, अब थोड़ा सा चलते हैं, थोड़ा सा डेप्थ में चलते हैं। अगला क्वेश्चन हम डील करते हैं, who is the defence minister of Ukraine? आपको पता है कि एक वॉर जोन क्रिएट हो के रखा हुआ है अभी यूक्रेन और रशिया के बीच में। आपको वहां के डिफेंस के जो स्टाफ हैं वहां से क्वेश्चन बनेंगे। मेरे को पता है आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये वर्ल्ड, वर्ल्ड के अफेयर्स हैं, ये नहीं आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। अभी फूड इंस्पेक्टर में जो पेपर हुआ था उसमें आपका अफगानिस्तान से भी रिलेटेड क्वेश्चंस आए थे, है ना। तो आप ये समझिए कि वो करंट रिलेटेड जो भी मैटर्स हैं उनमें वो डील करेगा ही करेगा, क्वेश्चंस आपको आएंगे ही आएंगे, आपको इस चीज़ को समझ के चलना है। तो who is the defence minister of Ukraine, आप इस, आप इसका जवाब देंगे। मोरोजोव है, विजगान है, या फिर रेजनिकोव है, या फिर तारान है। अगर आप इसको पढ़े होंगे या आपने इतना ध्यान दिया होगा कि वहाँ के डिफेंस मिनिस्टर कौन है, तो आपको पता होगा ये हैं रेज, रेजनिकोव, ठीक है। इसका आंसर ये सही हो जाएगा, रेजनिकोव है इसका आंसर। मैं आपको बस ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ।